सिर्फ टीवी सीरियल की, फिल्म नगमों की, हिंदी स्टेज की, उर्दू स्टेज की मशहूर मारूफ शायरा है, बल्कि आप लोगों को ये जानकर बड़ी हैरत होगी कि हया चेरी ट्रस्ट और चैरिटेबल ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम मोहतरमा ने वो काम शुरू किया है कि गरीब और मुस्तहिक बच्चों को तालीम के मामले में मदद करती है, उनका मुस्तकबिल जो है रोशन और ताबनाक बनाने के लिए बेपनाह जिद्दोजहद करती है, कोशिशें करती हैं कि खुदा जिसकी हिफाजत की हया जब ठान लेता है, खुदा जिसकी हिफाजत की हया जब ठान लेता है तो फिर मकड़ी के जालों की वो चादर तान लेता है। अगर वो जिंदगी लिख दे, अगर वो जिंदगी लिख दे समुंदर राह देता है, अगर वो मौत लिख दे तो मच्छर जान लेता है। दोस्तों, इन अशार की खालिक है मोहतरमा Lata Haya साहबा। उर्सुल बलाद मुंबई से उठकर ना सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि पूरी उर्दू दुनिया में ना सिर्फ हिंदी बल्कि उर्दू को भी मुकम्मल नुमाइंदगी कर रही है। निस्वानी एहसास, निस्वानी जज्बात के साथ साथ हालात हाजरा को आईना दिखाने का काम करने वाली शायरा मोहतरमा Lata Haya साहबा आप लोगों की इल्मी अदालत में दोस्तों घनघोर तालियों से इस्तकबाल कीजिए मोहतरमा Lata Haya साहबा।
अस्सलाम वालेकुम। बहुत भारी भरकम अल्फाज के साथ तारुफ करवा रहे हैं। मैं नाचीज़ कुछ भी नहीं हूँ। मैंने बस ये कहा था कि मैं शुरू में मैंने कहा था कि मैं उर्दू की बेटी हूँ और ये कहा था कि मैं हिंदी की वो बेटी हूँ जिसे उर्दू ने पाला है। तो मेरा जो तारुफ है वो वक्त के साथ और हालात के साथ बदलता रहा है। पहले जब मैं मुशायरों में आई थी तो मैंने कहा था कि नहीं मैं वो अदा जो आशिकों की जान होती है, नहीं शम्मे हंसी जो महफिलों की शान होती है, मैं हूँ हालात पर लिखी हुई कोई ghazal गोया, हया शामिल ना हो तो शायरी बेजान होती है।
वाह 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 वाह।
फिर जैसे जैसे वक्त बदला मैंने अपना तारुफ करवाया कि ना उसका मकान है ना कोई मकी है, ना उसका ज़मा है ना कोई ज़मी है, है चारों तरफ बेहयाई का आलम, ठिकाना हया का कहीं भी नहीं है।
वाह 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 वाह।
फिर वक्त बदला तो मैंने ये कहने की कोशिश की कि ये बात जानते हैं मेरे हम नवा सभी, मीज़ान हक पे अपना सुखन तोलती हूँ मैं, अब क्या मिलेगी मुझको सज़ा आप सोचिए, मेरा कसूर ये है कि सच बोलती हूँ मैं।
वाह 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 वाह।
लेकिन अब जो हालात बदले हैं उसमें मैं अपना तारुफ आपको करवा रही हूँ और मैं ज़बान का कोई फ़र्क नहीं समझती। हिंदुस्तान में सारी ज़बानें इतनी घुल मिल गई हैं कि बात पहुंचनी चाहिए। हिंदुस्तानी ज़बान हर चीज़ को जो है पचा लेती है, डाइजेस्ट कर लेती है। तो मैंने एक बात कहने की कोशिश की है कि नाम हया है मेरा, लोगों की हाय से डरती हूँ।
नाम हया है मेरा, लोगों की हाय से डरती हूँ।
नाम हया है मेरा, लोगों की हाय से डरती हूँ। हेलो तो अच्छा लगता है पर बाय से डरती हूँ।
वाह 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 वाह।
नाम हया है मेरा, लोगों की हाय से डरती हूँ। हेलो तो अच्छा लगता है पर बाय से डरती हूँ। हक गोई से खौफ नहीं है इसीलिए सच कहती हूँ। हक गोई से खौफ नहीं है इसीलिए सच कहती हूँ। पहले चाहत से डरती थी, अब चाय से डरती हूँ।
वाह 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 वाह।
पहले चाहत से डरती थी, अब चाय से डरती हूँ। और जो दिल कहता है कहती हूँ, तुम अपना अपना देखो। बहुत इल्जाम मुझ पे लगते रहते हैं, क्या कहती है कि जो दिल कहता है कहती हूँ, तुम अपना अपना देखो। शेर व सुखन पे मैं उस्तादों की राय से डरती हूँ। शेर व सुखन पे मैं उस्तादों की राय से डरती हूँ। और अब तो उसका नाम भी लूं तो ये तबीयत घबराती है। अब तो उसका नाम भी लूं तो ये तबीयत घबराती है। रास्ते में भी दिख जाए तो मैं गाय से डरती हूँ। रास्ते में भी दिख जाए तो मैं गाय से डरती हूँ। रास्ते में भी दिख जाए तो मैं गाय से डरती हूँ। और फिर देखिए, कहने की कोशिश की है 100 बात की एक बात की। चलो बात कर रहे थे आप अदब के मंच की, यहाँ पे अदब के मंच पर इंसान से इंसान मिलता है, यहाँ पर राम मिलता है, यहाँ रहमान मिलता है, यहाँ ना कोई हिंदू है ना मुस्लिम, सिख, ईसाई। यही वो मंच है जिस पर के हिंदुस्तान मिलता है, यही वो मंच है। तो ये हिंदुस्तान के मंच से मैं एक बात कह रही हूँ कि चलो जो भी हालात है, चलो तुम गुलसिता रख लो पर रेगिस्तान मेरा है। चलो तुम गुलसिता रख लो पर रेगिस्तान मेरा है। तेरा शमशान पर कब्जा तो कब्रिस्तान मेरा है। चलो तुम गुलसिता रख लो पर रेगिस्तान मेरा है। तेरा शमशान पर कब्जा तो कब्रिस्तान मेरा है। कहे तुमने कई जुमले, मेरा बस एक ही जुमला। कहे तुमने कई जुमले, मेरा बस एक ही जुमला। जो भारत देश है तेरा वो हिंदुस्तान मेरा है। जो भारत देश है तेरा वो हिंदुस्तान मेरा है। जो भारत देश है तेरा वो हिंदुस्तान मेरा है। और फिर देखिए, कहने की कोशिश की एक बात कहने की, अज़ां, गाये, खबर, गद्दार, मजहब, आस्था, नफरत। देखिए मैं ताज़ा ताज़ा कलाम कह के लाती हूँ, चलते जुलते कह के लाती हूँ, इसलिए देख के पढ़ने की भी इजाजत चाहती हूँ कि अज़ां, गाये, खबर, गद्दार, मजहब, आस्था, नफरत, कहीं कश्मीर में पत्थर, कहीं है नक्सली वहशत। कहीं कश्मीर में पत्थर, कहीं है नक्सली वहशत। तुम्हें क्या है, तुम्हारा काम बस खबरों में रहना है। तुम्हें क्या है, तुम्हारा काम बस खबरों में रहना है। तो बस मुस्लिम को दो गाली कहो इस्लाम को दहशत। तो बस मुस्लिम को दो गाली कहो इस्लाम को दहशत। तो बस मुस्लिम को दो गाली कहो इस्लाम को दहशत। पर मैंने पहले एक कथा कहने की कोशिश की थी कि हम जरा Taqreer कर लें तो जिहादी बोलिए, हम जरा Taqreer कर लें तो जिहादी बोलिए, और जरा तकरार कर लें तो फसादी बोलिए। हम जरा Taqreer कर लें तो जिहादी बोलिए, और जरा तकरार कर लें तो फसादी बोलिए। और आरक्षण पे जो इतनी तबाही कर गए, अब उन्हें भी तो जरा आतंकवादी बोलिए।
बहुत खूब मोहतरमा, वाह वाह वाह, बहुत खूब,
और फिर एक कह रही हूँ कि कहीं भी जंग हो, दहशत हो या फिर बम धमाके हो, कहीं भी जंग हो, दहशत हो या फिर बम धमाके हो, जिसे देखो वो बस इस्लाम पर तोहमत लगाता है। कहीं भी जंग हो, दहशत हो या फिर बम धमाके हो, जिसे देखो वो बस इस्लाम पर तोहमत लगाता है। वो मजहब खून बहाने की इजाजत दे नहीं सकता, वो मजहब खून बहाने की इजाजत दे नहीं सकता। वजू के वास्ते पानी भी जो कम कम बहाता है, वजू के वास्ते पानी भी जो कम कम बहाता है, वजू के वास्ते पानी भी जो कम कम बहाता है।
वाह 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 वाह, बहुत खूब मोहतरमा, वाह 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 वाह,
और एक कता और की देखिए, जिस तरफ देखूं कि एक अभी बहुत तिजारती शेर इसको कह सकते हैं कि जिस तरफ देखूं नजर आता है बस चेहरा वही, जिस तरफ देखूं नजर आता है बस चेहरा वही, गोशा गोशा राह नुक्कड़ हर डगर और हर गली, गोशा गोशा राह नुक्कड़ हर डगर और हर गली। और ये भी मुमकिन है कि कल को चांद पर भी हो लिखा, ये भी मुमकिन है कि कल को चांद पर भी हो लिखा, पतंजलि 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 पतंजलि।
बहुत खूब, बहुत खूब, वाह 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 वाह।
शुक्रिया। और देखिए एक शेर और पहुंचा सुना रही हूँ कि छपा हुआ है नए नोट पर पीछे मंगलयान, छपा हुआ है नए नोट पर पीछे मंगलयान, काश छपे होते उन पर सैनिक और जवान।
पीछे मंगल यार, वाह,
छपा हुआ है नए नोट पर पीछे मंगलयान, काश छपे होते उन पर कुछ सैनिक और जवान। और कागज के टुकड़ों की खातिर जनता थी पगलाई, जिसके दिल का टुकड़ा खोया उसका गम पहचान, जिसके दिल का टुकड़ा खोया उसका गम पहचान, जिसके दिल का टुकड़ा खोया उसका गम पहचान।
बहुत खूब मोहतरमा, वाह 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 वाह
और हजारों हजारों बद्दुआएं लिख चुके हैं उसके खाते में, हजारों बद्दुआएं लिख चुके हैं उसके खाते में, फरिश्ते भी परेशान हैं, लिखें तो अब कहां लिखें। हजारों बद्दुआएं लिख चुके हैं उसके खाते में, फरिश्ते भी परेशान हैं, लिखें तो अब कहां लिखें। बयाजें भर गई सारी कलम के हो गए टुकड़े, बयाजें भर गई सारी कलम के हो गए टुकड़े, है उसके नाम के आगे लहू लाशें कफन चीखें, है उसके नाम के आगे लहू लाशें कफन चीखें।
वाह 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 वाह।
कुछ हुआ है, एक बात, एक गजल के चंद अशार कहने की कोशिश की, सुनिए कि मस्जिद में तो मौला की अज़ां बोल रही है,
मस्जिद में तो मौला की अज़ाब हो,
मस्जिद में तो मौला की अज़ां बोल रही है, और ट्वीट में चमचों की ज़बां बोल रही है। मस्जिद में तो मौला की अज़ां बोल रही है और ट्वीट में चमचों की ज़बां बोल रही है। फिरौन की, शद्दाद की, नमरूद की छोड़ो, फिरौन की, शद्दाद की, नमरूद की छोड़ो, इनमें से तो दारू की दुकान बोल रही है।
वाह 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 वाह
फिरौन की, नमरूद की, शद्दाद की छोड़ो, इनमें से तो दारू की दुकान बोल रही है। अब इनके सभी काम हैं भक्तों के हवाले, अब इनके सभी काम हैं भक्तों के हवाले, सरकार तो चुप है, वो कहाँ बोल रही है।
वाह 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 वाह।
अब इनके सभी काम है भक्तों के हवाले, सरकार तो चुप है, वो कहाँ बोल रही है। और सरहद पे भी जाओ जरा गौरक्षकों कभी, सरहद पे भी जाओ जरा गौरक्षकों कभी, मरते हुए सैनिक की ये जान बोल रही है, मरते हुए सैनिक की ये जान बोल रही है कि सरहद पे भी जाओ जरा गौरक्षकों कभी, मरते हुए सैनिक।
दोस्तों एक मरतबा भरपूर तालियों से मोहब्बतों से नवाज दीजिए मोहतरमा Lata Haya साहबा।
सरहद पे भी जाओ जरा गौरक्षकों कभी, मरते हुए सैनिक की ये जान बोल रही है। अब जुल्म की इससे भी सिवा इंतहा क्या होगी, अब जुल्म की इससे भी सिवा इंतहा क्या है, अब जुल्म की इससे भी सिवा इंतहा क्या है। रो रो के ये नजीब की माँ बोल रही है, रो रो के ये नजीब की माँ बोल रही है। अब जुल्म की इससे भी सिवा इंतहा क्या है, रो रो के ये नजीब की माँ बोल रही है। और मौका मिला हया को तो संसद में भी जाकर, हालांकि कोई इरादा नहीं है, लेकिन मौका मिला हया को तो संसद में भी जाकर बोलेगी वही जो कि यहाँ बोल रही है, बोलेगी वही जो कि यहाँ बोल रही है, बोलेगी वही जो कि यहाँ बोल रही है। और देखिए एक बहुत बहुत ऐसे जुमले आजकल आने लगे हैं। सोचती तो थी कि एक थोड़ा सा ज़रा तेवर बदल के थोड़ा सा एक रोमांटिक गीत सुना जाए, लेकिन हालात ऐसे हैं। मैं जी हाँ आजकल बहुत नहीं, एक नज़्म सुनाना चाहूँगी। बहुत जुमले ऐसे आजकल सुनाई दे रहे हैं बहुत ज़्यादा, तो सुनिएगा। उससे कब अब माजिद को सुनना है, वैसे माजिद को भी सुनना है आप लोगों को, इसलिए एक नज़्म चाह के इजाज़त चाहूँगी। उससे कबल एक ghazal के चंद अशार सुनाकर कि वो थोड़ा सा हालात हट के, वो है ना जो एक लफ्ज़ लुगत में वही वफा, माजिद सुनना, वो है ना जो एक लफ्ज़ लुगत में वही वफा, मैं कब से ढूंढती हूँ मुझे क्यों नहीं मिला। वो है ना जो एक लफ्ज लुगत में वही वफा, मैं कब से ढूंढती हूँ मुझे क्यों नहीं मिला। और खाना पका, माँ के बहुत सारे शेर सुनाए गए तो मुझे एक शेर याद आया कि खाना पका रही थी ना हूँ गर्म इसलिए। आप लोगों ने देखा होगा यह मंजर बचपन में कि खाना पका रही थी ना हूँ गर्म इसलिए, माँ ने बुखार अपना ये कहकर छुपा लिया। खाना पका रही थी ना हूँ गर्म इसलिए, माँ ने बुखार अपना ये कहकर छुपा लिया। और मासूमियत की उम्र में बेचारी लुट गई, मासूमियत की उम्र में बेचारी लुट गई, जिसको कि लफ्ज़ इस्मते मानी नहीं पता, जिसको कि लफ्ज़ इस्मते मानी नहीं पता। और मैं तो कभी यकीन से ये भी ना कह सकी, सियासतदान पता नहीं कैसे कह देते हैं कि मैं तो कभी यकीन से ये भी ना कह सकी, मैंने कभी किसी का बुरा ही नहीं किया, मैं तो कभी यकीन से ये भी ना कह सकी, मैंने कभी किसी का बुरा ही नहीं किया।
वाह वाह
तुम रोज आसमान में तारे गिना करो, और चांद मुंतजिर था मुझे क्यों नहीं गिना, और चांद मुंतजिर था मुझे क्यों नहीं गिना।
वाह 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 वाह, क्या कहने हैं साहब, वाह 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 वाह
और भाई कभी तो पूछ ले कैसी है बहन तू, भाई भाई कभी तो पूछ ले कैसी है बहन तू, अब्बू थे जब तलक तू तभी तक रहा सगा। भाई भाई कभी तो पूछ ले कैसी है बहन तू, अब्बू थे जब तलक तू तभी तक रहा सगा।
वाह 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 वाह,
कपड़े ही साफ हैं यहाँ गंदी जबान है, कपड़े ही साफ हैं यहाँ गंदी जबान है, दुनिया के इन खुदाओं में बाकी कहाँ हया, दुनिया के इन खुदाओं में बाकी कहाँ हया। अब आप जैसा हुक्म देंगे, आप चाहें तो मैं गीत भी सुना सकती हूँ और आप चाहें तो मैं नज्म भी सुना सकती हूँ। जी वो तो खैर तुझे दिल याद करे तो पुराना गीत है, एक मैं नया गीत ज़रूर सुनाने की कोशिश करती हूँ। दरअसल ये लिखा किसी और मकसद से गया, लेकिन आप लोगों की मोहब्बतों के नाम थोड़ा सा देखिए हालात सेट करे गीत सुनाने सुनिएगा।
इरशाद अली, इरशाद अली,
जो भी लिखती हूँ मैं दिल से लिखने की कोशिश, रोमांटिक गीत भी लिखा है तो थोड़ा दिल से, और बहुत टाइम के बाद दूसरा गीत हुआ है, जुगनू के बाद सुनिएगा।
इरशाद अली,
एक पल के लिए ही चले आओ ना,
एक पल के लिए ही चले आओ ना।
मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए, एक पल के लिए ही चले आओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए, हाय इतना भी अब हमको तड़पाओ ना, हाय इतना भी अब हमको तड़पाओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए, एक पल के लिए ही चले आओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए। वो भी क्या दिन थे जब रोज मिलते थे हम, और घंटे भी हमको तो लगते थे कम, बात करते हुए भी न थकते थे हम, भूल जाते थे दुनिया के सारे ही गम, अपने माजी को फिर से बुला लाओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए, अपने माजी को।
वाह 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 मोहतरमा, वाह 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 वाह,
बहुत बहुत शुक्रिया।
कितने जवान दिले पता चल रहा है।
वाह वाह
अपने माजी को फिर से बुला लाओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए, देखते थे मुझे जब लगा टक टकी, भूल जाती थी पलकें झपकना तेरी, आंख भर आया करती थी बिन बात ही, और मेरी चश्म भी तो छलकती ही थी। हाय फिर से मुझे यूं रुला जाओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए, हाय फिर से मुझे यूं रुला जाओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए।
बहुत बहुत वाह वाह वाह, जिंदाबाद Lata Haya साहबा, वाह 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 वाह
आज इस काम से कल किसी काम से, तुम बहाने से मिलने तो आते ही थे, जानती थी बिना देखे ना जाओगे, अब बुलाना भी चाहूं तो ना आओगे, इत्तफाकन इधर से गुजर जाओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए,
वाह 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 वाह
इत्तफाकन इधर से गुजर जाओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए। और दो बंद और है कि साथ थे, साथ थे फिर भी हम साथ चल ना सके, सख्त हालात को क्यों बदल ना सके, लड़खड़ाए भी ऐसे संभल ना सके, फिर चरागे वफा बुझ के जल ना सके, याद के जुगनुओं को बुझा जाओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए, याद के जुगनुओं को बुझा जाओ ना, मुद्दतें हो गईं तुमको देखे हुए।
वाह वाह वाह
और देखिए आखिरी बंद के आखिरी मिसरे पर आप सबकी तवज्जो चाहूंगी कि शक्ल भी एक दूजे की भूले हैं हम, कैसी दिखती थी मैं कैसे दिखते थे तुम, शक्ल भी एक दूजे की भूले हैं हम, कैसी दिखती थी मैं कैसे दिखते थे तुम, मैं भी भी अब उतनी शायद हसीना रही, तुम भी उतने जवाब न होंगे सनम। मैं भी अब उतनी शायद हसीना रही, तुम भी उतने जवाब न होंगे सनम। ठीक तो हो बस इतना बता जाओ ना, मुद्दतें हो गई तुमको देखे हुए।
बहुत खूब, बहुत खूब, वाह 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 वाह
ठीक तो हो बस इतना बता जाओ ना, मुद्दतें हो गई तुमको देखे हुए।
वाह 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 वाह
हाय इतना भी अब हमको तड़पाओ ना, मुद्दतें हो गई तुमको देखे हुए।
वाह वाह वाह।